चलिए हम लोग कक्षा नौ में श्री सूर्यकांत त्रिपाठी द्वारा जी लिखी हुई कविता दान के अंतिम भाग की व्याख्या करते हैं। इसके पहले छोटे छोटे खंड में हम लोगों ने छह पार्ट की व्याख्या की है। ये अंतिम भाग है, इसके साथ ही ये कविता समाप्त हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले एक एक शब्द की मीनिंग देखते हैं और फिर व्याख्या करते हैं। यदि आप ध्यान से सुनेंगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही सरल कविता है। तो चलिए एक एक शब्द के अर्थ को देखिए। दुख, दुख वही रहेगा, पाते वही रहेगा, जब वही रहेगा, होते वही रहेगा। अनाथ मतलब बेसहारा, जिसके आगे पीछे कोई ना हो, अनाथ। कहते वही रहेगा, कपियों मतलब बंदरों, के को आप से बदल सकते हैं, कपियों से जोड़ जोड़कर, हाथ वही रहेगा। मेरे पड़ोस के वे सज्जन, इनमें किसी का अर्थ नहीं बदलेगा। करते वही रहेगा, प्रतिदिन रोज। सरिता मज्जन यानी नदी में स्नान, सरिता माने नदी और मज्जन माने स्नान, तो सरिता मज्जन माने नदी में स्नान। चलिए आगे देखिए, झोली आप समझ ही रहे हैं, से पुए, देखिए पुए एक व्यंजन है खाने का, मालपुए। जब कभी आपके घर में बने तो मेरे लिए भी लेते आइएगा पुए, ठीक है। तो ये खाने का एक व्यंजन है। निकाल लिए, इनका अर्थ वही रहेगा। बढ़ते, बढ़ते मतलब जो वही रहेगा, हाथ बढ़ाना। कपियों मतलब बंदरों के हाथ दिए, दे दिए, दिए यानी दे दिए। देखा भी नहीं, इनका वही अर्थ रहेगा। उधर फिर कर, फिर कर यानी मुड़ कर। जिस ओर, जिस तरफ, ओर माने तरफ, रहा वही रहेगा, वह वही रहेगा। भिक्षु माने भिखारी, इतर मतलब दूसरी तरफ या दूसरी ओर। चिल्लाया अब वही रहेगा, चिल्लाना। किया वही रहेगा। दूर, दानव मतलब राक्षस। बोला मैं, बोला मैं यहाँ पे कवि के लिए है तो हम लोग वहाँ पे देखेंगे जब व्याख्या करेंगे। धन्य माने उत्तम, श्रेष्ठ माने सौभाग्यशाली, मानव यानी मनुष्य। तो सभी शब्द जितने थे उनकी मीनिंग हम लोगों ने देख ली, उस उनके अर्थों को। अब चलिए व्याख्या देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं।
निराला जी कहते हैं, जब वे ब्राह्मण दुख पाते हैं और अपने जोड़ी और अपने आप को अनाथ बेसहारा समझते हैं, तब वे, तब वे अपने जोड़िए, तब वे बंदरों से, कपियों से हाथ जोड़ कर कहते हैं, कहते हैं। देखिए कहते हैं कि आगे कुछ नहीं दिया है, तो यहाँ हमें अपने तरफ से जोड़ के कहना पड़ेगा। कहते हैं कि मेरे कष्टों को दूर करो। बंदरों से हाथ जोड़ करके कहते हैं मेरे कष्टों को दूर दूर करो। ये अपने से जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। मैंने इसके पहले बताया था कि कविता के वाक्य को पूरा करने के लिए हमें बहुत कुछ अपने से जोड़ना पड़ता है और इसे हम शब्द शक्ति कहते हैं, ठीक है। तो चलिए इस लाइन को फिर से देख लेते हैं। और जब वे दुख पाते हैं, पहली लाइन, और जब वे दुख पाते हैं और अपने आप को अनाथ समझते हैं, तब वे कपियों बंदरों के आगे हाथ जोड़कर कहते हैं मेरे कष्टों को दूर करो। कवि परिचय देते हुए कहता है कि वे जो ब्राह्मण हैं, वे सज्जन जो हैं मेरे पड़ोस में रहते हैं। इस लाइन का यही अर्थ हो गया। देखिए, मेरे पड़ोस के वे सज्जन, वे सज्जन मेरे पड़ोस में रहते हैं। और, और अपने जोड़िए, और प्रतिदिन नदी में स्नान करते हैं। आगे देखिए, अब यहाँ आपने जोड़े, और आज भी वे नदी से स्नान करके पुल के ऊपर आए। इतना आपने जोड़ना पड़ेगा, ध्यान रहे। आज भी वे स्नान करके पुल के ऊपर आए और अपनी झोली से पुए निकाल लिए, अपनी झोली से माल पुए निकाल लिए और हाथ बढ़ाते हुए बंदरों के हाथ में उसे दे दिया। आ, या आप उसे कह सकते हैं कि उन्होंने उस मालपुए के बंद, मालपुए को बंदरों को दे दिया। एक फिर से देख लीजिए, वे आज भी नदी में स्नान करके ऊपर आए और झोली से पुए निकाल लिए और कपियों के बढ़ते हुए हाथ में रख दिए, अर्थात बंदरों को दे दिए। और उधर, और उधर देखा भी नहीं मुड़कर, तो आगे पीछे कर लीजिए, और उधर मुड़कर देखा भी नहीं जिधर, जिस ओर मतलब जिधर दूसरी तरफ वह भिखारी बैठा हुआ था, रहा मतलब बैठा हुआ था, यानी बंदरों के हाथ में उन्होंने पुए निकाल करके रख दिए और उस दूसरी तरफ देखा भी नहीं जहां भिखारी बैठा हुआ था। फिर जोड़िए, और बंदरों के खिलाने के बाद, इतना जोड़ना है, और बंदरों को खिलाने के बाद वह ब्राह्मण चिल्लाया, मैंने अपनी अप, अपने पास आई हुई दानवी दानवीय शक्तियों को दूर कर दिया। देखिए यहाँ पर ये मैं आपको सुन लीजिए जरा सा, वो उन ब्राह्मण ने जब बंदरों को मालपुआ खिलाया तो उन्होंने कहा कि मैंने बंदरों को खिला करके जो मेरे ऊपर आसुरी शक्तियाँ थी, जो मेरे ऊपर दानवी शक्तियाँ थी, मैंने उसको दूर कर दिया। यह देख करके निराला जी के मुंह से अचानक निकल गया, धन्य हो श्रेष्ठ मानव। अब यहाँ अपने से फिर जोड़िए, तुमने एक असहाय मनुष्य की तरफ देखा भी नहीं और तुमने बंदरों को सब कुछ खिला दिया, तुमने मानव को अपने बंदरों से भी तुच्छ समझा, धन्य हो हे मानव। ठीक है, अभी कुछ रह गया है जो फिर से देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा। निराला जी कहते हैं, जब वे ब्राह्मण दुख पाते हैं और अपने आप को अनाथ समझते हैं, तब वे कपियों के आगे हाथ जोड़ करके कहते हैं, अपने जोड़िए, कि मेरे कष्टों को दूर करो। आगे कहते हैं, कवि परिचय देते हुए कहते हैं कि वे सज्जन मेरे ही पड़ोस में रहते हैं और वे रोज नदी में स्नान करते हैं। आज भी, इतना आपने जोड़िए, आज भी वे नदी में स्नान करके ऊपर आए और अपनी झोली में से पुए निकाल लिए और उन पुए पुयों को बढ़ते हुए, हाथ बढ़ाते हुए बंदरों के हाथ में दे दिए और उधर मुड़कर भी नहीं देखा जिधर दूसरी तरफ भिखारी बैठा था, बैठा रहा।
बंदरों को खिलाने के बाद वह ब्राह्मण चिल्लाया कि मैंने अपने पास आ रही दानवीय शक्तियों को दूर भगा दिया है या दूर कर दिया है। यह देखकर निराला जी के मुंह से अचानक निकल पड़ा, अपने आप को उत्तम और श्रेष्ठ कहने वाले मानव, तुम धन्य हो, तुमने एक मनुष्य की को बंदरों से भी गया बीता समझा और तुमने उसकी मदद नहीं की और तुमने बंदरों को सब कुछ खिला दिया। यहाँ पर अपने से जो भी दो तीन लाइन जोड़ सकते हैं वो जोड़ सकते हैं। आप कह सकते हैं कि यह देखकर निराला जी के ने कहा, हे मानव, तू अपने आप को धन्य और श्रेष्ठ कहता है, किंतु तूने अपने ही जैसे मनुष्य को बंदरों से भी निम्न समझा और जो जो जिसकी सहायता तुझे करनी थी उसकी सहायता न करके तूने बंदरों को खिला दिया, तू धन्य है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ आप अपने से भी यदि कुछ जोड़ के लिख देते हैं इस तरह की बात तो सही होगी। ठीक है, आ, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई हो।